जिस टॉपिक के बारे में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं इसका नाम है जेनेटिक डिसऑर्डर। और जेनेटिक डिसऑर्डर में शब्द को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक। एक शब्द होता है जेनेटिक। इस वर्ड को आपने कहीं ना कहीं कभी ना कभी सुना होगा कि जो जीन्स हमें एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में देखने को मिलते हैं, एक जीन जो माता-पिता से बच्चों में आता है, एक जीन जो हमारे अंदर कई सारे कैरेक्टर्स को एक्सप्रेस कराता है, एक जीन जो हमारे फीचर्स को निर्धारित करता है, उसके ट्रांसफ़र को, उसके इनहेरिटेंस को समझना, जानना, पढ़ना जेनेटिक्स कहलाता है। तो आपसे किसी ने पूछ लिया कि जेनेटिक्स क्या होता है, तो आप कहोगे कि जिस विज्ञान के अंदर, जिस बायोलॉजी के अंदर, जिस टॉपिक के अंदर हम जीन्स के बारे में पढ़ते हों, डीएनए के बारे में पढ़ते हों, क्रोमोसोम के बारे में पढ़ते हों, इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ते हों, हेरिडिटी के बारे में पढ़ते हों, किसी भी तरीके से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाने वाले अगर हम कैरेक्टर्स को, फीचर्स को स्टडी करते हैं तो वो ब्रांच ऑफ बायोलॉजी जेनेटिक्स कहलाती है। इतना तो आपको पता होगा कि फादर ऑफ जेनेटिक्स हम किसे कहते हैं। फादर ऑफ जेनेटिक्स हम कहते हैं ग्रेगर जॉन मेंडल को, ठीक है। ग्रेगर जॉन मेंडल को जेनेटिक्स का पितामह कहा जाता है। जितनी बात अभी मैंने आपको परिभाषित की, क्या वो आपके दिमाग में उतर गई? ठीक है। इसके बाद आ जाता है डिसऑर्डर। डिसऑर्डर का मतलब होता है कोई भी ऐसी समस्या, कोई भी ऐसी कंडीशन, कोई भी ऐसी स्थिति जो ऑर्डर में ना चल रही हो, जो क्रमबद्ध तरीके से ना चल रही हो, जो सलीके से नहीं चल रही हो, उसी को हम बोलते हैं डिसऑर्डर, ठीक है। डिस शब्द का प्रयोग हम किसी भी कार्य के फेलियर के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे फंक्शन मतलब किसी अंग का प्रॉपर तरीके से काम करना। लेकिन अगर मैंने बोला डिसफंक्शन, मतलब ये हुआ कि वो ऑर्गन, वो पर्टिकुलर काम नहीं कर पा रहा, ठीक है, समझ गए। तो अगर किसी ने कहा डिसफंक्शनिंग ऑफ किडनी, इसका मतलब किडनी काम नहीं कर रही। फंक्शन ऑफ किडनी, किडनी के कार्य, डिसफंक्शन ऑफ किडनी, किडनी कार्य नहीं कर रही। समझ गए बात को? तो डिस शब्द आपको बताता है किसी भी चीज का अपोजिट। तो जो चीज क्रम में होना चाहिए अगर वो क्रम में ना हो तो डिसऑर्डर। तो हर एक जीन आपके डीएनए में क्रमबद्ध तरीके से अरेंज होता है, और ये बातें आपने मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में समझनी होती हैं।
इस बात से आप अच्छी तरह वाकिफ हो कि डीएनए जो है वो सेल के क्रोमोसोम में हमको देखने मिलता है। जब आप सेल के अंदर झांकते हो तो आपको न्यूक्लियस की मौजूदगी मिलती है, केंद्रक आपको नजर आता है कोशिका के भीतर। जब आप न्यूक्लियस के अंदर झांकते हो तो आपको क्रोमोसोम की मौजूदगी मिलती है, गुणसूत्र की मौजूदगी दर्ज होती हुई दिखती है। जब क्रोमोसोम के अंदर झांकते हो तो आपको डीएनए नजर आता है और डीएनए इंग्लिश और हिंदी में डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल या एसिड कहलाता है। क्लियर? उसी डीएनए का एक प्रारूप आपके सामने पेश किया है मैंने इस मैक्स हब कंपनी के राइटर की मदद से। कंपनी का प्रचार, जनता का फायदा। ठीक, चलिए ये हो गया आपका डीएनए। तो डीएनए जो है बना होता है एक बैकबोन का। इस बैकबोन को शुगर फॉस्फेट बैकबोन बोलते हैं, शुगर फॉस्फेट का बैकबोन बोलते हैं। इस बात से आप वाकिफ हैं। शुगर फॉस्फेट का बैकबोन नजर आता है हमको एक डीएनए में सबसे पहले। इस शुगर फॉस्फेट के बैकबोन में, इस शुगर फॉस्फेट नामक डीएनए की रीढ़ की हड्डी में आपको मिलते हैं nitrogen base, adenine, thymine, guanine, cytosine. समझ गए है ना? क्या मिला आपको? एडिनिन, थाइमीन, गुआनिन, साइटोसिन। ये नाइट्रोजन बेस है, इनके बारे में आपने सुना है कभी ना कभी, कहीं ना कहीं इत्तेफाक से, है ना? अगर मैं कह दूं कि ये नाइट्रोजन बेस जो शुगर फॉस्फेट पर मौजूद है, ये अब क्या कहलाएगा? ये अब न्यूक्लियोटाइड कहलाएगा। क्या कहलाएगा? न्यूक्लियोटाइड। ठीक है, ये शुगर फॉस्फेट का बैकबोन है, लेकिन अगर इस पे कोई न्यूक्लियोटाइड चिपका, इस पे अगर कोई नाइट्रोजन बेस चिपका हुआ है तो मैं इसे सिर्फ नाइट्रोजन बेस नहीं कहूंगा, उसे मैं न्यूक्लियोटाइड कहूंगा। ठीक है, जिस तरह कोई व्यक्ति किसी लेवल पर पहुंचकर अलग दर्जे से पहचाना जाने लगता है, ठीक है, उसका नाम बदल जाता है, उसकी पहचान बदल जाती है, उसका रूप बदल जाता है, उसका व्यवहार बदल जाता है। ठीक है, यही हो रहा है। आज आपके पास कुछ नहीं है पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में, तो आप यहाँ बैठे हो कोचिंग में, ठीक है, और जब कुछ अचीव हो जाएगा अभी आपकी कोई पहचान नहीं, कौन पहचानता है आपको? कोई नहीं, है ना? ठीक है। स्कूल के प्रिंसिपल को आप कलर ड्रेस में दिख जाओ, वो नहीं पहचानेगा आपको कि मेरे स्कूल के छात्र है या मेरे स्कूल की छात्रा है, ठीक है? तो दूसरों की तो फिर छोड़ दो बात। लेकिन वहीं अगर आप अच्छे से पढ़ाई करके टॉप कर लो, पेपर वेपर में आपका नाम आ जाए, तो वो लोग भी आपको पहचानेंगे जो आपको पहचानते नहीं थे, है ना? स्कूल का प्रिंसिपल भी आपको पहचान लेगा, है ना? जब आपको विश करो, जब आपको उसको विश करोगे sir good morning good evening, तो वो जो है वो आपको पहचान, अरे तुम तो वही हो ना जिस जो टॉप किया है मेरे स्कूल से जिसने, ऐसे कहेगा वो। पहली बात तो अपन क्या होता है, जैसे अपन स्कूल का कोई मिलता है अपन पहले ही कट लेते हैं वहाँ से, है ना? अपन पहले ही निकल लेते हैं। जैसे आपको वही टीचर आपको रास्ते में कहीं मिल जाए तो आप फटाफट उस नज़रें काट लेते हो, निकल लो यहाँ से, ऐसे सोचते हो। आप कहीं शॉपिंग करने गए, आपकी टीचर मिल गई आपको साड़ी खरीदते हुए, तो भी आप जो है नज़र काट के निकल जाते हो, ठीक है? बात समझ गए? तो, तो मेरा जो आपसे कहने का मतलब है वो ये है कि जब आप किसी लेवल पर पहुंच जाते हो, जब आप किसी स्तर पर पहुंच जाते हो, जब आप किसी जगह पर पहुंच जाते हो, तो आपका नाम में भी चेंज आता है, आपकी पहचान में भी चेंज आता है, आपकी पोजीशन में भी चेंज आता है, आपके व्यवहार में भी चेंज आता है। उसी तरह जब तक ये नाइट्रोजन बेस बाहर पड़ा हुआ था ये एडिनिन था, जब तक ये नाइट्रोजन बेस बाहर पड़ा हुआ था ये एडिनिन था, लेकिन शुगर फॉस्फेट के बैकबोन पर चिपक जाने के बाद ये एडिनाइलिक एसिड बन गया। नाम बदल गया कि नहीं बदल गया? बदल गया। ये ग्वानोसिन जब तक शुगर फॉस्फेट के बैकबोन से बाहर था ये सिर्फ गुआनिन था। जब ये गुआनिन शुगर फॉस्फेट के बैकबोन से बाहर था तो तब ये तक ये गुआनिन था, लेकिन शुगर फॉस्फेट के बैकबोन पर चिपक जाने के बाद इसका नाम बदलकर हो गया गुआनिडाइलिक एसिड, ठीक है, गुआनिडाइलिक एसिड। ये सब मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में पढ़ाया जाता है, ठीक है। जब तक साइटोसिन बाहर था तब तक उसका नाम साइटोसिन था, लेकिन जैसे ही वो शुगर फॉस्फेट के बैकबोन पर चिपकाया गया उसका नाम बदल गया, है ना, साइटिडाइलिक एसिड बन गया वो, ठीक है। थाइमिन जब तक बाहर था वो केवल थाइमिन था, लेकिन जैसे ही वो शुगर फॉस्फेट के बैकबोन पर चिपकाया गया उसका नाम चेंज हो गया, क्या हो गया? थाइमिडाइलिक एसिड, थाइमिडाइलिक एसिड, है ना। तो नाम बदल जाता है, पहचान बदल जाती है, रूप बदल जाता है किसी मुकाम पर पहुंचने के बाद जगह के हिसाब से, ठीक है। अभी आप यहां की सेल्फी डालोगे ऐसे करते हुए, ठीक है, तो उतने लाइक्स नहीं आएंगे। लेकिन आप ताज लेक फ्रंट में बैठकर, भोपाल का एक बड़ा होटल है ताज लेक फ्रंट, उसमें ऊपर से तालाब दिखता है बड़ा सा, ठीक है, है ना, कैरवा डैम से पहले पड़ता है शायद कहीं, है ना, भदभदा के आसपास, है ना, भदभदा के आसपास। तो वहाँ पे क्या होता है कि ताज लेक फ्रंट इसलिए क्योंकि लेक के सामने है वो, तो कई सारे माल हैं, समझ में नहीं आता जाना कहाँ है, ठीक है, उसमें फिर पूछना पड़ता है कहाँ से जाना है, उसकी लिफ्ट भी समझ में नहीं आती, ठीक है। बाहर अंदर बैठ जाओ तो वहाँ आपको सामने का तालाब दिखता है, तो कई लोग वहाँ डिनर पे जाते हैं शाम को, लंच पे भी जाते हैं, ठीक है, और अच्छा लगता है सेल्फी वेल्फी लेना वहाँ पर, ऐसा है ना, कांच भी एकदम साफ रहते हैं तो फ़ोटो अच्छी आती है, है ना, ठीक है। तो बाथरूम बाथरूम जैसे नहीं लगते, ऐसा लगता है कमरा ही है। तो जो है, तो मेरा जो कहने का आपसे मतलब है वो ये है कि आप ताज लेक फ्रंट में बैठकर अगर फ़ोटो डालोगे तो ज़्यादा लाइक्स आएंगे, या यहाँ सोफे बैठ के फ़ोटो डालोगे तो ज़्यादा लाइक्स आएंगे, ताज लेक फ्रंट में आएंगे। तो आपकी पहुँच की वजह से, आपके बैकग्राउंड की वजह से आपकी पहचान अलग हो जाएगी। ये मेरे कहने का मतलब है, ठीक है, ये मेरे कहने का मतलब है, ठीक है। तो जब तक थायमीन बाहर था वो थायमीन था, शुगर फॉस्फेट के बैकबोन पे चिपकने के बाद उसका नाम बदल गया। जब तक एडेनिन बाहर था वो अलग था, शुगर फॉस्फेट के बैकबोन पर चिपकने के बाद उसकी पहचान बदल गई, अब वो एडिनाइलिक एसिड कहलाने लगा, ग्वानिडाइलिक एसिड कहलाने लगा, साइटिडाइलिक एसिड कहलाने लगा, थाइमिडाइलिक एसिड कहलाने लगा। नाम में एसिड जुड़ गया, लिक शब्द जुड़ गया, ठीक है। तो नाम बदल गया एक सामान्य नाइट्रोजन बेस का शुगर फॉस्फेट के बैकबोन पर अटैच होकर। इतनी सी बात कितने लोगों को समझ में नहीं आई? कोई है ऐसा नौजवान? आ गया? लास्ट वालों को आ गया? थोड़ा थोड़ा ही आया है, ओके, अभी थोड़ी देर में पूरा पूरा आ जाएगा। आपको आ रहा है थोड़ा बहुत समझ में? अच्छा, हाँ मैं जानता हूँ आप इलेवेंथ में हो, लेकिन सेल नाम का एक चैप्टर आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है, कोशिका आपके सिलेबस का हिस्सा ही है ये। एक क्लास इलेवेंथ में चैप्टर आता है बायोमोलिक्यूल, इसलिए मैंने ये टॉपिक समझाने की इच्छा जाहिर की है ना। जैव अणु नाम का एक चैप्टर आता है आपकी क्लास में और उसमें ये सब दिया हुआ है, इसीलिए आपके हित में ही पढ़ाया जा रहा है। तो आप ये सोचकर दिल छोटा ना करें कि मैं अकेली हूँ, ट्वेल्थ के साथ मुझे बिठा दिया, समझ में कुछ आ नहीं रहा है, दिमाग में कुछ जा नहीं रहा है, अब मैं क्या करूँ, फंस गई मैं तो, अब एक घंटा काटना ही पड़ेगा। ऐसा मत सोचो, जैव अणु में ये सब मिलेगा, ठीक है। चलिए, तो आगे बढ़ते हैं और मुद्दे पर आते हैं। इतना हिस्सा समझ में आ गया सबको? मेरे को डीएनए का स्ट्रक्चर समझाना था, मैंने समझाया थोड़ा बहुत, ठीक है। एडिनिन थाइमिन के साथ जुड़ता है, ग्वानिन साइटोसिन के साथ जुड़ता है हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा। This is hydrogen bond. Hydrogen बंध के मदद से एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड के साथ जुड़ जाता है, ठीक है। जब नाइट्रोजन बेस और शुगर, सॉरी, जब ये शुगर फॉस्फेट का बैकबोन पर आपको कोई नाइट्रोजन बेस मिलता है तो आप उसे न्यूक्लियोटाइड का नाम देते हो, ठीक है। तो किसी ने पूछा डीएनए को डिफाइन करो, तो आप कहना DNA is a long polymeric chain of nucleotides, DNA is a long polymeric chain of nucleotides. Clear हो गई बात? ओके। ये जो लिखा था बोर्ड पर, अब उस पर आते हैं। बोर्ड में लिखा है जेनेटिक डिसऑर्डर, है ना। जेनेटिक समझाने के लिए मैंने आपको ये कलाकृति बनाकर दिखाई। ये कलाकृति डीएनए की है और डीएनए के अंदर कई सारे न्यूक्लियोटाइड्स हैं, ठीक है। इन न्यूक्लियोटाइड्स के एक ग्रुप को हम जीन कहते हैं। अलग-अलग लक्षण हम में हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपकी आंखें नीली हैं। आपकी आंखें अगर नीली हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आपके माता-पिता से नीली आंखों के रंग वाला जीन आपको प्राप्त हुआ है। अगर आपके बाल घुंघराले हैं, इसका मतलब घुंघराले बालों वाला जीन आपके माता-पिता से आप में आया है। अगर आपकी आंखें बड़ी हैं, है ना, आपको फोटो खिंचवाते समय बड़ी नहीं करना पड़ती, इसका मतलब बड़ी आंखों वाला जीन आपके माता-पिता से आप में आया है। अगर आपकी आंखों की पलकें प्राकृतिक ऐसी हैं, घुमी हुई हैं, बड़ी हैं, हर कोई चाहता है पलकें बड़ी हों, खासकर ऊपर की पलकें, अपर आई लैशेस, है ना, जिसको, जिसका बाल लेकर अपन विश मांग लेते हैं अपने, अपना तो बाल भी नहीं उड़ता, वापस वही मिलता है, ठीक है, समझ गए, है ना, है ना। तो जो है ये अपन अक्सर करते हैं, जैसे यहाँ पे किसी का बाल चिपका था क्योंकि मुंह धो के नहीं आया, तो अपन उसका बाल निकाल, बहन विश मांग ले, ठीक है, तो वो कुछ भी मांग के फूंक देती है, समझ गए। तो कहने का जो मेरा आपसे मतलब है वो ये है,
एक बार बीच में आ सकते
बिल्कुल,
तुम लोग जितने भी हो ना स्कूल वाले हॉस्टल वाले सब सुबह आठ बजे पहुंच जाओगे इधर पहुंच जाओगे आठ बजे लेट तो नहीं तो आठ बजे आ जाना है ना।
तो आई लैशेस बड़े होना, आंखों की पलकें बड़ी होना, है ना, ये भी जीन की वजह से ही है। तो हर एक फीचर, हर एक विशेषता, हर एक बात, हर एक लक्षण, हर एक भौतिक हर एक भौतिक विशेषता जो आप में नजर आती है वो किस वजह से आती है? जीन्स की वजह से, है ना। अब तक हम जीन्स सिर्फ उनको समझते थे जो मार्केट में मिलते हैं, है ना। यहाँ से फटे वाले जीन्स, यहाँ से फटे वाले jeans, narrow bottom jeans, skin tight jeans, है ना, एल्बो फिट जीन्स, ठीक है, है ना, एंकल लेंथ जीन्स, ये सारे जीन्स के टाइप्स होते हैं, ठीक है। तो है ना, स्टिकर वाले जीन्स, स्टिकर लगे रहते हैं उसमें, ठीक है। तो अलग-अलग जीन्स हम लोग समझते थे अब तक, लेकिन जीन्स वही नहीं होते। जीन्स से बढ़कर भी एक जीन है जिसको जी ई एन ई बोलते हैं, और ये जीन आपके डीएनए में नजर आता है। डीएनए वही है जो माता-पिता से बच्चों में आता है। तो आपके माता-पिता ने आपको क्या दिया? खुशियां, तोहफे, आशीर्वाद या gene? Option last above all, सब कुछ दिया, ऑल स्टेटमेंट आर करेक्ट, सब कुछ दिया। तो आप अपने घर वालों से ये बोल सकते हो कि मम्मी मम्मी पापा पापा बताओ आपने मुझे बिन दिए क्या दिया? तो वो कहेंगे, वो नहीं बता पाएंगे, तो आप कह दोगे जीन दिया, ठीक है। क्या दिया? जीन्स दिया। तो जीन्स किस में मौजूद है? जीन्स डीएनए में मौजूद है, है ना। डीएनए का वो हिस्सा, डीएनए का वो हिस्सा जो एक स्पेसिफिक जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी कर रहा हो उसे जीन कहते हैं। डीएनए का वो हिस्सा जो एक स्पेसिफिक कैरेक्टर को, स्पेसिफिक जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी कर रहा हो उसे जीन कहते हैं। डीएनए का वो कोई भी भाग जो एक अनुवांशिक सूचना को, एक अनुवांशिक सूचना को कैरी कर रहा हो, है ना, एक अनुवांशिक सूचना को कैरी कर रहा हो। कैरी समझते हो? कैरी मतलब कच्चा मैंगो वेट, कैरी मतलब वहन करना, है ना, संभालना। तो कोई अनुवांशिक सूचना को कैरी करने वाला पार्ट क्या कहलाता है डीएनए का? जीन। एक स्पेसिफिक जीन एक स्पेसिफिक कैरेक्टर को एक्सप्रेस करता है, ये बात आप बहुत अच्छे से जानते हो, जानते हो, ठीक है। आपकी आंखें नीली हैं, इसका मतलब नीली आंखों के रंग वाला जीन आपको मिला। आपके बाल घुंघराले हैं, इसका मतलब घुंघराले बालों वाला जीन आपको मिला। आपकी आई लैशेस बड़े हैं, इसका मतलब बड़े आई लैशेस वाला जीन आपको आपके पाता मम्मी पापा से मिला, है ना, पिता माता से मिला, है ना, ये कहना चाहता था मैं, ठीक है। तो हर एक कैरेक्टर को एक्सप्रेस करने के लिए कौन जिम्मेदार है?
जीन। समझ गए? बहुत अच्छी बात आपने बताई। आगे बढ़ते हैं। तो जेनेटिक वर्ड डीएनए के बारे में भी बताता है, क्रोमोसोम के बारे में भी बताता है, हेरिडिटी के बारे में बताता है, इनहेरिटेंस के बारे में बताता है। सबके जितनी भी चीज़ें एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाने के लिए बनी हैं, उन सब के बारे में जेनेटिक हमें बताता है। समझ गए? डिसऑर्डर शब्द हम जान ही चुके हैं कि किसी भी तरीके से अगर कोई चीज़ ऑर्डर में ना आकर अलग क्रम से आए तो उसे डिसऑर्डर बोलते हैं। उसे डिसऑर्डर बोलते हैं। आप एक सही तरीके से बैठे हुए हो, आप एक ऑर्डर में बैठे हुए हो, ठीक है, है ना। एक यहाँ कुर्सी लगा के बैठ जाए, एक वहाँ बैठ जाए, एक वहाँ बैठ जाए, एक वहाँ बैठ जाए, एक यहाँ बैठ जाए, दो तीन यहाँ फंस जाए, तो मैं किन किन पे नज़रें घुमाऊंगा, किन किन को मैं देखूंगा, ठीक है। आप क्रम में बैठे हो तो मेरी नज़रें इधर से उधर, उधर, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट ही मूव करती हैं, है ना, समझ गए, ठीक है। ऐसे देख के तो नहीं बढ़ाता मैं, जीन्स, जेनेटिक डिसऑर्डर, है ना। आप सामने हो तो जहाँ लेफ्ट राइट मुझे करना पड़ता है सिर्फ, ठीक है। तो मेरा जो आपसे कहने का मतलब है कि वो है, ये जो चीज़ ऑर्डर में है वो ऑर्डर में है, जो चीज़ ऑर्डर में नहीं है वो डिसऑर्डर है। क्लियर होगी बात? अच्छा, तीन तरह के जेनेटिक डिसऑर्डर बताए गए हैं। एक बार जेनेटिक डिसऑर्डर इसमें और समझ लो कि अगर जीन अपनी जगह से चला जाए निकलकर तो ऑर्डर चेंज हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? हो जाएगा। इसकी वजह से जो समस्या उत्पन्न होंगी वो जेनेटिक डिसऑर्डर है। ये जीन, एक अकेला जीन निकल के यहां से चला गया, ये जगह खाली हो गई, यहां पे अब कोई नहीं बचा, तो इस वजह से, इस जीन के चले जाने की वजह से आप में जो समस्या उत्पन्न होगी वो जेनेटिक डिसऑर्डर होगी। क्लियर? यहां से एक जीन की जगह दो जीन निकल के चले गए, तो अब आप में जो समस्या उत्पन्न होगी वो होगी जेनेटिक डिसऑर्डर नाम की समस्या। तो जेनेटिक डिसऑर्डर की परिभाषा कितने लोगों को समझ में नहीं आई? आ गई? तो किसी भी तरीके से जीन के लेवल पर अगर आपको कोई डिसऑर्डर वाली चीज दिखाई दे तो आप उसे जेनेटिक डिसऑर्डर का नाम दे देते हो। आ गया? ठीक है। नई छात्राओं को जेनेटिक डिसऑर्डर की परिभाषा समझ में आ गई? किसी भी तरीके से अगर आप जीन्स को ऑर्डर में नहीं पाते हो, उनके निकल जाने की वजह से, उनके चले जाने की वजह से, या उनकी जगह पर किसी और जीन के आ जाने की वजह से, तो आप इसे जेनेटिक डिसऑर्डर का दर्जा दोगे। आया कि नहीं आया? आ गया, थोड़ा थोड़ा आ गया, ठीक है। अब ये जेनेटिक डिसऑर्डर कितने टाइप्स के होते हैं, ये जेनेटिक डिसऑर्डर होते कितने टाइप्स के हैं? तो पहला टाइप है आपका क्रोमोसोमल डिसऑर्डर, दूसरा टाइप है मल्टीफैक्टोरियल डिसऑर्डर, तीसरा है मोनोजेनिक। ये एग्जाम में सवाल आएगा, बारहवीं या नीट में एक सवाल बन जाता है कि कितने तरह के अनुवांशिक डिसऑर्डर होते हैं, कितने प्रकार के जेनेटिक डिसऑर्डर पाए जाते हैं। तो आप नाम लोगे क्रोमोसोमल नाम का जेनेटिक डिसऑर्डर, मल्टीफैक्टोरियल नाम का जेनेटिक डिसऑर्डर और मोनोजेनिक टाइप का जेनेटिक डिसऑर्डर। ठीक है, तीन टाइप्स लिखे हैं मैंने। गुणसूत्र के स्तर पर, कारकों के स्तर पर और एक जीन के स्तर पर। तो जीन शब्द को आप डिफाइन कर सकोगे या नहीं कर सकोगे? कर सकोगे। डीएनए का एक small segment is called gene. DNA का एक छोटा सेगमेंट जीन कहलाता है। डीएनए का एक छोटा सेगमेंट जीन कहलाता है और ये जीन एक स्पेसिफिक कैरेक्टर को एक्सप्रेस करने की इंफॉर्मेशन कैरी करता है। आ गया। अलग अलग कैरेक्टर्स को एक्सप्रेस करने के लिए अलग अलग जीन्स होते हैं। क्लियर हो गई बात? चलिए, बहुत अच्छी बात आपने बताई। ठीक है, तीन टाइप, क्रोमोसोमल, मल्टीफैक्टोरियल, मोनोजेनिक। ठीक है, क्रोमोसोमल का मतलब है कि जेनेटिक डिसऑर्डर जो हो रहा है वो क्रोमोसोम में परिवर्तन की वजह से हो रहा है। किसी भी तरीके से अगर गुणसूत्र की संख्या में परिवर्तन आ जाए, किसी भी तरह से अगर गुणसूत्र का नंबर बढ़ या घट जाए, किसी भी तरीके से गुणसूत्र अगर अपनी जगह से गायब हो जाए, क्रोमोसोम अगर अपनी जगह से निकल जाए या क्रोमोसोम एडिशनली आकर ऐड हो जाए, तो इसे हम क्रोमोसोमल डिसऑर्डर टाइप का जेनेटिक डिसऑर्डर कहेंगे। नहीं आया? अगर समस्या गुणसूत्र के स्तर पर हो, गुणसूत्र समझते हो, गुण मतलब जो हम में है, सूत्र मतलब फॉर्मूला है ना, तो हमने अपने गुणों के दम पर जो फॉर्मूलाज याद कर लिए फिजिक्स के, वही गुणसूत्र है ना, वही गुणसूत्र है ना। तो बताओ क्या है गुणसूत्र? ठीक है, देखो गुण सूत्र ये क्रोमोसोम का हिंदी नाम है। अगर कोई पूछे गुणसूत्र क्या होता है तो आप कहना कोशिका में केंद्रक के अंदर हमें एक कलर्ड थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर नजर आता है, एक रंगीन तंतुनुमा संरचना नजर आती है जिसे दुनिया वाले गुणसूत्र कहते हैं। क्या ये परिभाषा आसान नहीं है? क्या ये परिभाषा भी आपको थोड़ी-थोड़ी समझ में आई या पूरी समझ में आई? वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो कोई पूछ ले आपसे कि गुणसूत्र क्या है तो आप बता दोगे, क्रोमोसोम क्या है बता दोगे। कोशिका के भीतर पाई जाने वाली केंद्रक के अंदर झांक कर देखेंगे तो हमें रंगीन तंतुनुमा संरचना नजर आएगी जिसे हम गुणसूत्र कहते हैं। कह देंगे इतना? ओके। तो गुणसूत्र में आपको क्या मिलेगा? डीएनए मिलेगा। तो क्रोमोसोम के नंबर में चेंज आ जाए, क्रोमोसोम का नंबर या तो बढ़ जाए, क्रोमोसोम का नंबर या तो कम हो जाए, इसे हम क्रोमोसोमल डिसऑर्डर कहते हैं। और क्रोमोसोमल डिसऑर्डर जो जेनेटिक डिसऑर्डर के अंदर गिने जाते हैं उनके टाइप्स हैं Down syndrome, Klinefelter syndrome, Turner syndrome. Down syndrome में trisomy of twenty first chromosome होती है। आपके पास, आपके पास हर क्रोमोसोम की एक कॉपी है। क्रोमोसोम की एक कॉपी आपको पिता से मिली है, उसी सेम क्रोमोसोम की एक कॉपी आपको अपनी मां से मिली है। आपके पास कितने गुणसूत्र हैं पता है आपको?
आपके पास गुणसूत्र की संख्या कितनी है? 46। कितनी गुणसूत्र की संख्या आपके पास? 46। तो आपसे कोई पूछे हॉस्टल में कि आपके पास गुणसूत्र कितने हैं, तो आप कहना 46 गुणसूत्र हैं मेरे पास। कितने गुणसूत्र हैं आपके पास? 46 गुणसूत्र हैं आपके पास, है ना। इसमें से 23 आपके पापा ने आपको दिए हैं और 23 आपकी मम्मी ने आपको दिए हैं, है ना। इसमें ऐसा नहीं चलता कि मम्मी को अपनी बेटी से ज़्यादा प्यार है तो मम्मी ने 24 दे दिए और पापा से बोल दिया तुम कम दे दो, है ना। दोनों तेईस तेईस क्रोमोसोम ही देते हैं, है ना। लेकिन किसी वजह से, किसी वजह से अगर क्रोमोसोम की दो कॉपी आप में आ जाए तो उसे हम ट्राइसोमी का नाम दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं समझाता हूं आसान शब्दों में, 23 क्रोमोसोम पापा को देना है, 23 क्रोमोसोम मम्मी को देना है, ठीक है। 23 क्रोमोसोम जो है ना, हम कह सकते हैं कि 23 क्रोमोसोम की 23 कॉपियां पापा से आई हैं और 23 कॉपियां मम्मी से आई हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल पहला क्रोमोसोम, पहले नंबर का क्रोमोसोम, दूसरे नंबर का क्रोमोसोम, तीसरे नंबर का क्रोमोसोम, चौथे नंबर का क्रोमोसोम, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। ये पहला क्रोमोसोम, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा एंड ऐसे करके तेईसवां क्रोमोसोम। फिर मम्मी की तरफ से पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ऐसे करके 23 क्रोमोसोम, ठीक है। क्रोमोसोम की एक कॉपी क्या हो गया, ठीक है, अभी थोड़ा सा, ठीक है, क्लास के बाद सोफा रखा है हमने, वहाँ पे आप फोटो भी देना साथ में, है ना, स्टेटस डालना। आज कौन सा दिन है? सोमवार है ना आज, मंडे मूड, नीचे देखिए, Monday mood with bestie after a long time, मैंने आपको टाइटल भी दे दिया, ठीक है, आफ्टर ए लॉन्ग टाइम, ठीक है, ऐसा है ना। भूख तो नहीं लग रही ज़्यादा? उसका चेहरा, उसकी हंसी देख लो, शायद भूख मिट जाए, है ना। मैंने सुना है बेस्टी की हंसी देख लो तो सारे दर्द, सारी तकलीफें, सारी मुस्क, सारी वो। अच्छा, कल तो फ्रेंडशिप डे भी था, ठीक है, बना दिया होगा, फ्रेंडशिप बैंड नहीं बांधा, अरे यार कोई बात नहीं, ठीक है। तो स्टेटस लगाया होगा माय बेस्टी, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो किसी ने आपसे कहा कि आपके पास जो 46 क्रोमोसोम हैं उनमें 23 क्रोमोसोम की 23 कॉपी पापा ने दी है, 23 क्रोमोसोम की 23 कॉपी मम्मी ने दी है। प्रत्येक क्रोमोसोम की एक कॉपी पिता से आती है, एक कॉपी माँ से आती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल पहले नंबर का क्रोमोसोम पापा ने दिया, तो पहले नंबर के क्रोमोसोम की एक कॉपी पापा ने दी, एक कॉपी मम्मी ने दी। दूसरे नंबर की क्रोमोसोम की एक कॉपी पापा से आई, एक कॉपी मम्मी से आई। तीसरे नंबर की क्रोमोसोम की एक कॉपी मम्मी से आई, एक कॉपी पापा से आई। चौथे से, चौथे नंबर के क्रोमोसोम की एक कॉपी पापा ने दी, एक कॉपी मम्मी ने दी। नहीं आया समझ में? आ गया। कॉपी का मतलब समझ में आया यहाँ पे? जैसे हम हर क्रोमो, हर मार्कशीट की एक फोटोकॉपी करा के रखते हैं, पांचवी, आठवीं, दसवीं, बारहवीं, इनकी हम एक एक कॉपी उसके नीचे रखते हैं ना, ज़रूरत पड़ने पर हम निकाल के दे देते हैं, लेकिन जब ढूँढने बैठते हैं तो कुछ मिलता ही नहीं है। समझ गए? सारी आंसर शीट मिल जाती है तो आधार कार्ड नहीं मिलता। ठीक है, समझ गए? ऐसा। तो मेरा जो आपसे कहने का मतलब है वो ये है कि हर एक क्रोमोसोम की एक कॉपी आपको पापा से मिली, एक कॉपी आपको मम्मी से मिली। ये जो डाउन सिंड्रोम नाम की समस्या है ये trisomy of twenty first chromosome की वजह से होता है। देखो, जैसे मान लो ये ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम है, तो ट्वेंटी फर्स्ट नंबर के क्रोमोसोम की एक कॉपी आपको पापा से मिल गई ये वाली, एक कॉपी आपको मम्मी से मिल गई ये वाली। लेकिन अगर आपको ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम की दो कॉपी एक ही सिंगल पेरेंट से मिल जाए तो टोटल कितनी कॉपी हो जाएँगी? एक पेरेंट से दो मिल गई, दूसरे पेरेंट से एक मिल गई, तो दो और एक कितनी हो गई? तीन। इसी समस्या का नाम है trisomy, trisomy of twenty first chromosome. इक्कीसवें नंबर की दो कॉपी आपको पिता ने दे दी और एक कॉपी आपको मम्मी ने दे दी, तो टोटल कितने क्रोमोसोम हो जाएँगे आपके पास? ट्वेंटी फर्स्ट नंबर के क्रोमोसोम की कितनी कॉपी आपके पास हो जाएँगी? तीन। तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने निकल के आएँगे? फोर्टी सेवन, क्योंकि फोर्टी सिक्स तो होने ही थे पहले हर क्रोमोसोम की एक कॉपी से, पापा से मम्मी दोनों की तरफ से। लेकिन अगर ट्वेंटी फर्स्ट नंबर के क्रोमोसोम की एक एडिशनल कॉपी आके जुड़ गई तो फोर्टी सिक्स की जगह कितने हो जाएँगे? फोर्टी सेवन। तो बताओ, किसी ने पूछ लिया क्रोमोसोम का नंबर यहाँ पे अफेक्ट हुआ कि नहीं हुआ? हुआ, इसीलिए इसका नाम है क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। आया कि नहीं आया? आ गया। तो बताओ, हो गया असाइनमेंट बन रहा है? बना दो, ठीक है। कुछ हेल्प लगे तो पूछ लेना चेतन सर से, ठीक है ना। तो कोई पूछे आपसे कि बताओ बताओ एक क्रोमोसोम की कितनी कॉपी आप में आती है, क्या जवाब दोगे? एक क्रोमोसोम की एक कॉपी आप में आती है, ठीक है। एक क्रोमोसोम की एक कॉपी आप में आती है, ठीक है। ऐसा एक पेरेंट के लिए एप्लीकेबल है। एक क्रोमोसोम की एक कॉपी आपको पिता से मिलती है, उसी सेम क्रोमोसोम की एक कॉपी आपको मम्मी से मिलती है, है ना। तो आप घर जाके पूछ सकते हो, मम्मी मम्मी क्या आपने हमें एक कॉपी दी, thanks for giving us one copy of first chromosome, है ना। वन टू ट्वेंटी थ्री chromosome की एक कॉपी मम्मी से मिली, एक कॉपी पापा से मिली, याद हो गया, है ना। किसी ने पूछा आप में कितने क्रोमोसोम, आपने कहा फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम। किसी ने कहा पापा ने कितने दिए, ट्वेंटी थ्री, मम्मी ने कितने दिए, ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री में जो नंबर है उसमें पहले नंबर के क्रोमोसोम की एक कॉपी पापा ने, उसी सेम क्रोमोसोम की एक कॉपी मम्मी ने, तो एक और एक कॉपी मिलकर दो कॉपी हो गई। तो ईच ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम की दो कॉपी हमको मिली है, एक पापा से एक मम्मी से। आया कि नहीं आया?
आ गया, ठीक, बहुत खुशी की बात है। तो बताओ, एक ऐसी बीमारी, एक ऐसी समस्या, एक ऐसी कंडीशन GENETIC DISORDER के अंडर जिसमें आप क्रोमोसोमल डिसऑर्डर की बातें करोगे, आप डाउन सिंड्रोम में क्रोमोसोमल डिसऑर्डर की बात करोगे, आप क्लिनफेल्टर सिंड्रोम में क्रोमोसोमल डिसऑर्डर की बात करोगे, क्योंकि यहाँ पर भी ऐसा ही होता है। मेल के पास एक्स वाई होता है, फीमेल के पास एक्स एक्स क्रोमोसोम होता है, सेक्स क्रोमोसोम के रूप में, ठीक है। फीमेल के पास दो एक्स क्रोमोसोम होते हैं, मेल के पास एक एक्स और एक वाई होता है, कक्षा दस में पढ़ते हैं, पढ़ा है। पुरुष के पास एक्स वाई है, मादा के पास, मादा मतलब फीमेल, स्त्री, नारी, ठीक है, उसके पास एक्स एक्स है। तो अगर एक और एडिशनल एक्स क्रोमोसोम भी आकर मेल में ऐड हो जाए तो मेल के अंदर क्रोमोसोम कितने हो जाएँगे? देखो, मेल के पास 46 क्रोमोसोम थे, 44 थे ऑटोसोम, दो थे सेक्स क्रोमोसोम, एक्स और वाई। लेकिन अगर कोई एडिशनल एक्स क्रोमोसोम आके जुड़ जाए, ट्राइसोमी ऑफ एक्स क्रोमोसोम अगर हो जाए, तो मेल के पास एक्स एक्स वाई कंडीशन बन जाएगी। क्या बन जाएगी? एक्स एक्स वाई कंडीशन। इसी समस्या को बोलते हैं क्लिनफेल्टर सिंड्रोम, जिसकी, जिसकी डिटेल हम नेक्स्ट में समझेंगे, नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। ये सारी बीमारियों को पढ़ना पड़ता है, एग्जाम में आती हैं ये, ठीक है। इसके अलावा टर्नर सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम में फीमेल के पास दो एक्स क्रोमोसोम होते हैं, उनका एक एक्स क्रोमोसोम गायब हो जाता है, तो कंडीशन बन जाती है एक्स जीरो। टर्नर सिंड्रोम वाली फीमेल में कितने क्रोमोसोम रहेंगे? 45। नॉर्मल फीमेल में एक्स एक्स की वजह से 46 क्रोमोसोम, लेकिन टर्नर सिंड्रोम की पेशेंट्स में जो फीमेल हैं उनमें एक एक्स क्रोमोसोम गायब हो जाएगा, तो टोटल कितने हो जाएँगे? 45। क्लिनफेल्टर में कितने हो जाएँगे? 47। टर्नर सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम में 47। तो बताओ इसमें नॉर्मल क्रोमोसोम से ज्यादा है क्रोमोसोम की कम है? है ना, दो में ज्यादा है, एक में कम है। तो हम इस समस्या को क्रोमोसोमल डिसऑर्डर बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? तो गुणसूत्र, गुणसूत्र की संख्या आप में 46 है, वो संख्या अगर बढ़ जाए तो भी क्रोम गुणसूत्र डिसऑर्डर, अगर संख्या कम हो जाए तो भी गुणसूत्र संबंधी समस्या। आया समझ में आ गया? ठीक है। अगली चीज है मल्टीफैक्टोरियल। ठीक है, मल्टीफैक्टोरियल का मतलब होता है, मल्टीफैक्टोरियल का मतलब होता है कि आप जो है एक से ज्यादा, एक से ज्यादा चीजों की बातें करने वाले हो। ठीक है, एक से ज्यादा चीजों की बातें आप जिसमें करते हो उसको मल्टीफैक्टोरियल बोलते हैं, मल्टीपल फैक्टर्स बोलते हैं। ठीक है, मल्टीपल मतलब एक से ज्यादा। मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में बहुत सारी माले होते हैं ना, अपन उसको मल्टी बोलते हैं, मल्टी। ठीक है, मल्टीप्लेक्स क्या होता है? मल्टीप्लेक्स, मल्टीप्लेक्स मतलब जिस सिनेमा हॉल में एक से ज़्यादा मूवीज चलती हों, है ना, एक ही थिएटर में दो मूवीज चलती हैं, एक इस तरफ चलती है, एक अपोजिट तरफ चलती है, है ना। जिनको वो वाली मूवी देखना है वो वाली देख लेते हैं, जिनको वाली देखना है वो वाली देख लेते हैं, अपनी अपनी पसंद की। ठीक है, ऐसा। तो मल्टीफैक्टोरियल का मतलब है कि जीन्स तो यहाँ पर जिम्मेदार हैं, जीन्स तो यहाँ पर डिफेक्ट कॉज करेंगे, डिसऑर्डर कॉज करेंगे, लेकिन साथ ही साथ कुछ फैक्टर्स भी जिम्मेदार होंगे, कुछ फैक्टर्स भी जिम्मेदार होंगे। जैसे तंबाकू खाने से कर्क रोग होता है, ये टाइटल हम कई सारी मूवीज़ को शुरू होने से पहले सुनते हैं, है ना। तंबाकू महँगा पड़ेगा, आज ही छोड़ें, ऐसे सिनेमा हॉल में बताता है वो, ठीक है। सार्वजनिक स्थानों पर तंबाकू निषेध है, है ना, इस पर जुर्माना भी हो सकता है, है ना। फिर एक उसमें आदमी को लेटे हुए बताता है, उसका नाम मुकेश रहता है, ठीक है, है ना। तो जो है, है ना, फिर एक ऐड आता है अक्षय कुमार वाला, ठीक है, जिसमें वो बोलता है क्या हो गया भाभी को, बोलता है भाभी बीमार है, ठीक है, यहाँ फूफू करने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन भाभी को बीमारी से बचाने के तेरे पास पैसे नहीं है, ऐसे बोलता है वो, ठीक है। अक्षय कुमार का ऐड आता है जब मूवी शुरू होती है ना टॉकीज में तब, है ना, एक जनगण मन होता है, तो मूवीज़ में थिएटर में ये सब चीज़ें होती हैं। तो नीट निकाल देंगे अपन, सब चलेंगे बच्चों वाली पिक्चर देखने, ठीक है, ऐसा कार्टून वाली जो पिक्चर आएगी वो देखने चल देंगे, ठीक है, तब आप देख लेना थिएटर जिन्होंने नहीं देखा अभी तक, ठीक। चलिए, तो आर्थराइटिस जैसे कैंसर है, तंबाकू, तंबाकू में यानी जो ये तंबाकू कंटेनिंग केमिकल्स आते हैं, राजश्री, विमल, है ना, और अजय देवगन विमल ही बेचता ना, दाने दाने में केसर का दाना, तो वो जो है, हम्म, जुबा केसरी, है ना, बोलो जुबा केसरी, तो जो है ये सब केमिकल्स में कार्सिनोजेंस होते हैं। कार्सिनोजेंस वो केमिकल्स होते हैं जो कैंसर कॉज करते हैं। Cancer causing agents are called carcinogens, ठीक है। तो ये कार्सिनोजेंस जब लगातार आपके सेल्स में, आपके ओरल कैविटी के सेल्स के कांटेक्ट में आते हैं, तो यहाँ वहाँ पर ऐसा कुछ इंडक्शन करते हैं, कुछ ऐसे केमिकल्स को इंड्यूस करते हैं, कुछ ऐसी प्रोसेस को इंड्यूस करते हैं जिसकी वजह से सेल्स के अंदर म्यूटेशन होने लगता है, और उस म्यूटेशन की वजह से कहीं ना कहीं जीनोटाइप चेंज होता है सेल का, और उस म्यूटेशन की वजह से जीनोटाइप के बाद फिनोटाइप चेंज होता है, और फिनोटाइप चेंज होने की वजह से वो सेल दूसरे कोशिकाओं के दूसरे सेल के कांटेक्ट में आने लगता है और मिलकर एक ट्यूमर बना देता है, और वो हिस्सा फिर फूलने लगता है समय के साथ, है ना। फिर उसकी हम बायोप्सी कराते हैं। बायोप्सी में अगर कार्सिनोमा दिखाई देता है तो फिर डॉक्टर बता देता है कि आपको कैंसर है, ठीक है, इसका इलाज करवाओ। तो पहले वो सारी झाड़ फूक करवा देता है, आयुर्वेदिक दवाइयाँ दे देता है, ठीक है, और जो है जाके जो है जड़ी बूटियों का सेवन करने लगता है। उसके बाद जब उनसे भी आराम नहीं मिलता और लास्ट स्टेज में पहुंच जाता है, तब वो आता है कैंसर हॉस्पिटल, जहाँ पर लोग उसको बोल देते हैं, डॉक्टर बोल देते हैं इतने दिन हैं आपके पास, जाओ जी लो अपनी ज़िंदगी। तो वो जी लेता है अपनी ज़िंदगी, ठीक है, बात समझ गए। ऑपरेशन करके उतने हिस्से को काट के निकाल दिया जाता है, और जितना हिस्सा निकाल देते हैं उसकी जगह नई चमड़ी किसी और बॉडी के पार्ट से निकाल कर वहाँ चिपका देते हैं, इसी को प्लास्टिक सर्जरी बोलते हैं, है ना। प्लास्टिक सर्जरी का मतलब प्लास्टिक पिघलाकर चिपकाना और चेहरा चेंज कर देना नहीं होता। जैसे टीवी सीरियल्स वाले करते हैं, जब उनको पुरानी एक्ट्रेस को निपटा के नई एक्ट्रेस लाना हो तो उसका एक्सीडेंट करवा देते हैं, है ना, चेहरा जलवा देते हैं, फिर नई हीरोइन को लाने के लिए वो जो है उसकी प्लास्टिक सर्जरी कर देते हैं, उसको पट्टी लपेटा वो दिखाते हैं, फिर अगले दिन जो है उसको नए चेहरे के साथ दिखाते हैं, फिर वो अपने आप को ऐसे देखती है आईने में, ऐसे आईने में देखती है अपने आप को, ठीक है, कई बार ऐसे भी करती है ऐसे, ठीक है। तो जो है उसके बाद है ना, है ना, समझ गए। फिर उसका पति आता है उसको देखने, गुलदस्ता लेके, ठीक है। फिर वो, फिर वो बोलती है उससे, तुमने पहचान लिया मुझे, ठीक है। फिर वो कहेगा, मैं तुम्हारे, मैंने तुम्हारा दिल देखा है, तुम्हारा चेहरा नहीं, ठीक है, ऐसा। तो जो है फिर बैकग्राउंड में गाना बजता है कोई रोमांट मतलब अच्छा सा, ठीक है, है ना, या टीवी सीरियल का ही जो है कोई गाना बज जा देते हैं उसके पीछे, ठीक है, है ना, ऐसे, ठीक है। तो बात समझ गई आगे, बात समझ में आ गई। तो कैंसर में कई सारे फैक्टर जिम्मेदार है, कार्सिनोजन, कार्सिनोजन जिम्मेदार हैं जो आगे चलकर ट्यूमर कॉज कर सकते हैं, ठीक है। तो ट्यूमर कॉज हो जाने की वजह से, ट्यूमर कॉज हो जाने की वजह से जो है वो कैंसर हो सकता है। लगातार कोई सेडेंट्री लाइफस्टाइल जिए, शुगर कंटेंट ज़्यादा बढ़ा दे अपनी डाइट में, है ना, और फैट बहुत सारा गेन कर ले, उसकी डाइटरी हैबिट चेंज हो जाए तो आगे चलकर उसको डायबिटीज़ हो सकती है, ठीक है। आर्थराइटिस एक एज रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो ये सारी चीज़ें मल्टीफैक्टोरियल में आती हैं, ठीक है। आर्थराइटिस की जेनेटिक हिस्ट्री भी होती है, है ना, कई पीढ़ियों से अगर आर्थराइटिस चला आ रहा है तो आने वाले बच्चों में भी आर्थराइटिस हो सकता है, इसीलिए हम आर्थराइटिस को मल्टीफैक्टोरियल जेनेटिक डिसऑर्डर का दर्जा देते हैं। आई बात समझ में? तो जेनेटिक डिसऑर्डर में इन चीज़ों के आने की संभावना एग्जाम में कम है, लेकिन याद करना ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि NCERT मल्टीफैक्टोरियल नहीं है, लेकिन फिर भी पता होना चाहिए। जो दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा आते हैं, अलग से आते हैं, उसमें एक सवाल ये भी हो सकता है, ठीक है। और क्लास में ये बोलकर आप स्टाइल भी मार सकते हो, क्योंकि जेनेटिक डिसऑर्डर की डेफिनेशन लोगों को याद नहीं होती। आप इतना बता दोगे तो सब आपके फैन हो जाएंगे और पूछेंगे आपकी सब क्या राज है, फिर आप बोलोगे अगर आप भी मेरी तरह समझदार और काबिल बनना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन करें Vijay Singh Classes, ठीक है। इसके बाद आता है मोनोजेनिक। मोनो मतलब क्या होता है? स्कूल का मोनो, मोनो मतलब एक सिंगल, जेनिक मतलब जीन्स। तो अगर एक सिंगल जीन की वजह से कोई समस्या उत्पन्न होगी तो उसको क्या बोलेंगे? मोनोजेनिक जेनेटिक डिसऑर्डर, ठीक है। ये जेनेटिक डिसऑर्डर का अनुवांशिक समस्या का तीसरा टाइप है। अगर जीन्स में किसी तरह का कोई डिफेक्ट आ जाएगा तो उसको क्या बोलेंगे? मोनोजेनिक डिसऑर्डर, जैसे sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia में एक सिंगल जीन, एक सिंगल जीन के अपनी जगह से निकल जाने की वजह से और उस जीन की जगह दूसरे जीन के आ जाने की वजह से डिफेक्ट क्रिएट होता है। ठीक है, है ना। सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है कि एक जीन होता है, ठीक है, ये जीन जिम्मेदार होता है आरबीसी के शेप को निर्धारित करने के लिए। ठीक है, एक जीन हमारी बॉडी में होता है जो रेड ब्लड सेल्स के शेप को निर्धारित करता है और हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन कराता है, हीमोग्लोबिन की नॉर्मल चेन बनवाता है। सो, ये सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं जो मैं बोल रहा हूँ। लाल रक्त कोशिकाओं के भीतर हीमोग्लोबिन पाया जाता है, सुना होगा। हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर होता है, संरचना होती है, ठीक है। हीमोग्लोबिन एक रेड कलर का पिगमेंट होता है जिसकी अपनी एक संरचना होती है। अब वो संरचना निर्धारित करने के लिए एक स्पेसिफिक जीन जिम्मेदार होता है, है ना। अगर वो जीन अपना काम ना करे तो संरचना तैयार होगी या नहीं होगी? नहीं होगी। भाई जीन की जिम्मेदारी थी रेड ब्लड सेल्स के शेप को डिसाइड करना, जीन की जिम्मेदारी थी हीमोग्लोबिन बनवाना। अगर जीन ही डिफेक्टेड है तो ये दोनों काम हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे? हो पाएंगे? नहीं हो पाएंगे। तो सिकल सेल एनीमिया में एक अकेला जीन, एक सिंगल जीन जो रेड ब्लड सेल्स को शेप, रेड ब्लड सेल्स के शेप को डिसाइड करता था और हीमोग्लोबिन के स्ट्रक्चर को डिसाइड करता था, वही जीन गायब हो जाता है, जिसकी वजह से जेनेटिक डिसऑर्डर आता है। परिणाम स्वरूप रेड ब्लड सेल्स का शेप हंसिए के समान हो जाता है। हंसिया समझते हो? और हीमोग्लोबिन भी इसमें कम बनता है। ठीक है, ऐसी समस्या को सिकल सेल एनीमिया बोलते हैं। ठीक है, सिस्टिक फाइब्रोसिस भी एक जेनेटिक डिसऑर्डर है जिसमें आप सिंगल जीन की वजह से बॉडी में म्यूकस का सीक्रेशन ज़्यादा पाते हो और उसकी वजह से आपको लंग्स में और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन नज़र आने लगते हैं। ठीक, इसके बाद कॉन्जेनाइटल डिजीज़। कंजेनाइटल डिजीज़ का मतलब होता है जन्मजात रोग। कई बीमारियां जन्मजात होती हैं, पैदाइशी होती हैं, बाय बर्थ होती हैं, है ना। जैसे बाय बर्थ ओठ कटा हुआ है, इसे बोलते हैं cleft palate. Cleft palate, C L E F T, cleft, P A L A T E, palate. Cleft palate जन्मजात बीमारी होती है जिसमें ओठ कटा हुआ लेकर पैदा होता है बच्चा। प्लास्टिक सर्जरी से एक चांस होता है कि ठीक हो जाएगा, लेकिन उनकी फिनिशिंग नहीं आ पाती, थोड़ा बहुत नज़र आता है। ठीक है, इसके अलावा कोई पैदाइशी जो है वो मेंटली रिटार्डेड है तो वो भी कंजेनिटल डिजीज़ में आएगा, जन्मजात रोग में आएगा। ठीक है, इसके अलावा अगर कोई पैदाइशी नेत्रहीन है तो वो भी कंजेनिटल डिजीज़ है। इसके अलावा कोई पैदाइशी बहरा है, डीफ है, है ना। एक होता है डीफ, एक होता है डीफ म्यूटिज्म। डीफ म्यूटिज्म मतलब गूंगा भी बहरा भी। जो गूंगा, जो बहरा है वो गूंगा भी होगा क्योंकि उसने कुछ सुना नहीं है तो बोलेगा क्या, ठीक है ना। तो कंजेनिटल डिजीज जो है वो किसी जेनेटिक डिफेक्ट की वजह से हो सकते हैं।
है ना। एम्ब्रियोजेनेसिस के दौरान किसी डिफेक्टेड जीन के आने की वजह से एक ऑर्गन बना ही नहीं बॉडी का, ये डिफेक्ट है। तो इसे आप किस एग्जाम में बोलेगा कंजेनिटल डिजीज किस तरह के जेनेटिक डिसऑर्डर को रिप्रेजेंट करते हैं? ऑप्शन ए chromosomal, option B multifactorial, option C monogenic. Monogenic आया। इसके बाद आते हैं फिनाइल कीटोनूरिया पर। फिनाइल कीटोनूरिया में क्या होता है कि आपकी बॉडी में जो एक पर्टिकुलर जीन है, वो जीन जो एक स्पेशल अमाइनो एसिड बनाने की जिम्मेदारी उठाता है, जैसे फिनाइल एलानिन, है ना। फिनाइल एलानिन एक अमाइनो एसिड है जो बॉडी के इम्यून सिस्टम को काम करने के लिए प्रेरित करता है, ठीक है। फिनाइल एलानिन नाम का अमाइनो एसिड चेंज होता है फिनाइल पायरुविक एसिड में, लेकिन अगर वो एंजाइम जो इस जीन की वजह से बन रहा था, ठीक है, वो एंजाइम ना बने तो phenyl alanine phenyl pyruvic acid में चेंज ना होकर फिनाइल टायरोसिन, सॉरी मैंने गलत बोला यहाँ पे, फिनाइल एलानिन को टायरोसिन में चेंज करने के लिए एक एंजाइम चाहिए जिसे बोलते हैं फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज। ध्यान से सुनो, फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज एक उत्प्रेरक का नाम है, एंजाइम का नाम है। फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज एक एंजाइम का नाम है। ये एंजाइम फिनाइल एलानिन नाम के अमाइनो एसिड को फिनाइल पायरुविक एसिड में, सॉरी टायरोसिन में चेंज करता है, ठीक है। लेकिन अगर ये एंजाइम ना आए तो फिनाइल एलानिन टायरोसिन में चेंज ना होकर फिनाइल पायरुविक एसिड में चेंज होने लगता है, और वो फिनाइल पायरुविक एसिड हमारे ब्रेन में स्टोर हो जाता है, हमारे किडनी में स्टोर हो जाता है, हमारे वाइटल ऑर्गन में स्टोर हो जाता है, जिसकी वजह से हमें दिक्कतें पैदा होती हैं। बस उसी बीमारी को फिनाइल एलानिन के नाम से जानते हैं। आपसे किसी ने बोला फिनाइल एलानिन क्या है, फिनाइल कीटोनूरिया क्या है, तो आप कहना आपकी बॉडी में एक एंजाइम, एक अमाइनो एसिड है जिसको बोलते हैं फिनाइल एलानिन। ये फिनाइल एलानिन टायरोसिन में चेंज होना होता है। नॉर्मली ये फिनाइल एलानिन टायरोसिन नाम के केमिकल में चेंज होता है। ये सब बायोमोलिक्यूल में लिखा हुआ है, जैव अणु में लिखा हुआ है, ठीक है। फिनाइल एलानिन नाम का अमाइनो अम्ल किस में चेंज होना है? टायरोसिन में। और इसे चेंज करने के लिए क्या चाहिए? फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज, ये एंजाइम चाहिए, ठीक है। जिस एंजाइम, जिस व्यक्ति की बॉडी में इस एंजाइम को बनाने वाला जीन नहीं होगा, उसकी बॉडी में फिनाइल एलानिन टायरोसिन में चेंज हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। In absence of this enzyme phenyl alanine get converted into phenyl pyruvic acid Phenyl pyruvic acid, phenyl pyruvic अम्ल, ठीक है। और फिनाइल पायरुविक एसिड का डिपोजिशन हो जाएगा आपके ब्रेन में, आपकी किडनी में, आपके वाइटल ऑर्गन में, जिसकी वजह से आप में मेंटल रिटार्डेशन आएगी। इसी समस्या को बोलते हैं फिनाइल कीटोनूरिया। अभी आपको बहुत संक्षिप्त में समझाया गया है, इन सब की डिटेल हम लोग पढ़ेंगे एक एक करके। अभी ये फ्लो चार्ट पढ़ाना ज़रूरी था, ये एग्जाम में पूछा जाता है, इससे कई सारे सवाल आते हैं कि कौन सी बीमारी मोनोजेनिक डिसऑर्डर है, कौन सी बीमारी मल्टीफैक्टोरियल टाइप का GENETIC DISORDER है, कौन सी बीमारी क्रोमोसोमल डिसऑर्डर टाइप का GENETIC DISORDER है। इतना आ गया समझ में? तो मेरे ख्याल से आपको तीनों चीज़ें क्लियर हैं, है ना? अनुवांशिक डिसऑर्डर आपको क्लियर है, है ना? और इतनी ही चीज़ें आपको यहाँ पर समझनी चाहिए।